प्रश्न ग्यारह, रूपरेखा के आधार पर कहानी लिखकर उसे उचित शीर्षक दीजिए। मित्रों, कहानी सुनना और सुनाना सबको अच्छा लगता है। अच्छा लगता है ना? कहानी से हमारी जिज्ञासा बढ़ती है कि इसके बाद क्या होगा। अगर कहानी सच्ची घटना भी हो सकती है और काल्पनिक भी हो सकती है। कहानी लिखते वक्त हमें क्या ध्यान रखना है वो हम देखते हैं। मित्रों, कहानी लिखते वक्त पहले उसके बारे में हमें थोड़ी देर सोचना चाहिए। पात्रों को अपनी कल्पना का एक रूप देना है आपको। कहानी में आप मुहावरों का प्रयोग भी कर सकते हैं। मुहावरे कहानी को रोचक बनाते हैं। कहानी का अंत कैसा होना चाहिए? प्रभावशाली होना चाहिए। तो चलो हम कहानी को समझते हैं कि आपको कैसा लिखना है। यहाँ पर दी गई कहानी की रूपरेखा मैं पढ़ती हूँ, सुनो। प्यासा कौवा, पानी के लिए इधर उधर भटकना, घड़े में पानी देखना, पानी का बहुत नीचे होना, पानी ऊपर लाने का उपाय सोचना, घड़े में कंकड़ डालना, पानी का ऊपर आना, प्यास बुझाना। मित्रों, यहाँ पर प्यासा कौवा है और वो अपनी पानी की प्यास बुझाने के लिए क्या करता होगा, यह सोचकर आपको लिखना है और उसे एक उचित शीर्षक भी देना है। आपने यह कहानी तो सुनी ही होगी। अब हम दूसरी कहानी देखते हैं। एक बूढ़ा किसान, तीन आलसी लड़के, किसान का लड़के को बुलाना, अपने खेत में एक खजाना गड़ा हुआ है, किसान की मृत्यु, लड़के को सारा खेत खोदाना, खजाना न मिलना, वर्षा, बीज बोना, अच्छी फसल होना, लड़के को हर साल खजाना मिलना। मित्रों, यहाँ पर एक बूढ़ा किसान है और उनके तीन लड़के कैसे हैं? आलसी हैं। तो वो तीनों लड़कों को बुलाते हैं और अपने खेत में एक खजाना है ऐसी बात करते हैं।
यह बात करके थोड़े दिनों के बाद किसान की मृत्यु हो जाती है और उनके लड़के खजाना ढूँढने के लिए पूरा खेतर खोद डालते हैं। क्या उसको खजाना मिलता है? नहीं, खजाना तो नहीं मिलता। थोड़ी थोड़े दिनों के बाद बारिश शुरू हो जाती है और वो लोग बीज बोते हैं तो उससे अच्छी फसल होती है। अगर फसल अच्छी होगी तो क्या होगा, सोचो। तो यह सोचकर आपको पूरी कहानी बनाकर लिखना है, ओके। अब हम कहानी नंबर तीन देखेंगे। दो बिल्लियाँ भोजन की तलाश में, रोटी का टुकड़ा देखना, झगड़ा करना, बंदर को देखना, रोटी को खाने की तरकीब सोचना, बिल्लियों के पास आना, रोटी का दो बराबर हिस्सों में बांटने के लिए मनाना, तराजू लाना, रोटी तराजू के दोनों पलड़े में रखना, भारी पलड़े में से खाना, दोनों पलड़े में से टुकड़े छोटे ही हो जाना, पूरी रोटी खा जाना, मूर्खता पर पछतावा करना। मित्रों, यहाँ दो बिल्लियाँ हैं, वो भोजन की तलाश में है और उनको रोटी मिल जाती है। रोटी के लिए दोनों बिल्लियाँ झगड़ती है और यह बंदर देखता है। बंदर बिल्लियों के पास आकर दोनों को बराबर हिस्से में बांट देने की बात करता है और तराजू लेके आता है। वो तराजू में दोनों पल्ले में रोटी रखता है। जिस पल्ले में रोटी भारी हो जाती है उसमें से वह खा जाता है। इसी तरह वो पूरी रोटी खा जाता है। बिल्लियाँ यह देखती रहती है क्योंकि वह मूर्ख है। बिल्लियों के हिस्से में कुछ भी नहीं आता, पूरी रोटी बंदर ही खा जाता है। दोनों बिल्लियों को झगड़ने के लिए बहुत पछतावा होता है, लेकिन अब क्या करें। तो आपको यह कहानी समझकर पूरी लिखनी है, ओके। प्रश्न बार, नीचे दिए गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर लिखिए। मित्रों, यहाँ पर आपको एक पैराग्राफ दिया गया है, उसको पढ़कर जो प्रश्न दिए गए हैं उनके उत्तर आपको ढूंढकर लिखने होंगे। तो चलो मैं ये पैराग्राफ को पढ़ती हूँ।
बादशाह शाहजहाँ की बेगम का नाम था मुमताज़। शाहजहाँ मुमताज़ को बहुत चाहते थे। एक दिन मुमताज़ बीमार पड़ गई। शाहजहाँ ने बहुत से वैद्य को बुलाया, पर वह ठीक नहीं हुई। शाहजहाँ ने मुमताज़ से पूछा, मुमताज़, तुम क्या चाहती है? मुमताज़ ने कहा, मेरे मरने के बाद भी मुझे याद रखना। शाहजहाँ ने मुमताज़ की मृत्यु के बाद एक सुंदर मकबरा बनाया। इस मकबरे को ताजमहल कहते हैं। इस इमारत को देखने दुनिया भर से हर वर्ष लाखों पर्यटक आते हैं। यह इमारत दुनिया को अजूबों में से एक मानी जाती है। मित्रों, आप ताजमहल के बारे में तो जानते ही होंगे, जानते हो ना? यहाँ पर दिए गए प्रश्नों को मैं पढ़ती हूँ। नंबर एक, मुमताज कौन थी? शाहजहाँ ने वैद्यों को क्यों बुलाया? मुमताज ने शाहजहाँ से क्या कहा? नंबर चार, शाहजहाँ ने मुमताज की इच्छा कैसे पूरी की? और नंबर पाँच, मुमताज का मकबरा किस नाम से प्रसिद्ध हुआ? यह गद्यांश को आप दो से तीन बार पढ़कर प्रश्नों के उत्तर लिखोगे। अब मैं गद्यांश नंबर दो पढ़ती हूँ। गांधी जी देश भर में जगह जगह जाते, लोगों से आज़ादी के संघर्ष की बात करते और चंदा इकट्ठा करते। फिर उस धन के को उस क्षेत्र के लोगों की भलाई के लिए दे दिया करते थे। एक गरीब महिला ने अपनी बच्ची की कलाई पर पहना चांदी का पतला सा हल्का कड़ा गांधी जी को दे दिया। तो उनका हृदय द्रवित हो उठा। उन्होंने कहा, यह छोटा सा कड़ा मेरे लिए लाखों रुपए के हीरे के आभूषणों से बड़ा है। यहाँ पर गांधी जी आज़ादी के लिए जब चंदा इकट्ठा करते हैं, तब एक महिला अपने बच्ची के हाथ में से एक चांदी का पतला कड़ा निकालकर गांधी जी को दे देती है और यह महिला की देश के लिए भक्ति देखकर गांधी जी का हृदय एकदम द्रवित होता है। उनके लिए यह कड़ा बहुत ही मायने रखता है। तो यह बात इस गद्यांश में कही है। यहाँ पर जो प्रश्न दिए गए हैं उनको मैं पढ़ती हूँ, आपको उनके उत्तर पढ़कर लिखने होंगे।
प्रश्न नंबर एक, गांधी जी जगह जगह जाकर किससे, किसके बारे में बात करते थे? नंबर दो, इकट्ठा किया धन किस काम में लगाया जाता था? नंबर तीन, महिला ने गांधी जी को क्या दिया? और नंबर चार, गांधी जी को कड़ा हीरे के आभूषणों से भी बड़ा क्यों लगा? तो मित्र, यह प्रश्न के उत्तर इस गद्यांश में दिए गए हैं। आपको दो से तीन बार पढ़कर लिखने होंगे। प्रश्न बारह, नीचे दिए गए किन्हीं एक विषय पर सात से आठ वाक्य लिखिए। यहाँ पर जो विषय दिए गए हैं वह मैं पढ़ती हूँ, आपको इनके बारे में सोचकर लिखना है। नंबर एक, जल ही जीवन है। तो आपको जल के बारे में लिखना है कि जल हमारे जीवन में किस तरह उपयोगी है, वह कहाँ कहाँ उनका उपयोग होता है, अगर जल नहीं होगा तो क्या होगा। नंबर दो, मेरा देश। आपको अपने देश के बारे में लिखना है, अपने देश के त्योहार, जाति, आप बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर लिख सकते हैं। नंबर तीन, स्वच्छता का महत्व। स्वच्छता के बारे में तो आप जानते हैं क्योंकि यह इकाई हमने पढ़ा है, तो स्वच्छता के बारे में लिखना है। मेरा प्रिय त्योहार, आप सभी त्योहार को मनाते हैं तो आपको त्योहार का महत्व लिखना है जो आपको प्रिय हो, चाहे वो मकर संक्रांति हो, होली हो, दिवाली हो, कुछ भी आप त्योहार के बारे में, कोई भी त्योहार के बारे में आप लिख सकते हैं। नंबर पाँच, मेरी पाठशाला। आप अपनी पाठशाला के बारे में जानते ही होंगे, तो आपको अपनी पाठशाला कैसी है, पाठशाला में क्या क्या है वो आपको लिखना होगा, कौन सी सुविधाएं हैं। ओके। नंबर छः, पेड़ हमारे मित्र। पेड़ हमें बहुत तरह से उपयोगी है, आप उनके बारे में भी जानते हैं, तो आपको पेड़ के बारे में लिखना है। मेरा गांव, आपको अपने गांव के बारे में लिखना है कि गांव आपको कैसा लगता है, गांव में कौन-कौन सी सुविधाएं हैं, गांव में रहना आपको कैसा लगता है, तो उनके बारे में आपको लिखना है। नंबर आठ, मेरा प्रिय मित्र। आपको कोई अपना एक जो प्रिय मित्र है उनके बारे में लिखना है कि वह आपके साथ किस तरह रहता है, उनका व्यवहार आपके साथ कैसा है, वो आपको किस तरह से मदद करता है, तो इसके बारे में आपको लिखना है। मित्रों, आपको एक से बारह प्रश्न समझ में आ गए होंगे। इस प्रश्नों को लिखने से पहले आपको इसे दो तीन बार समझना होगा और बाद में लिखना होगा। ओके।